खरगोन में गुजरात से आए चार संदिग्ध पकड़े गए हैं। चारों लोगों का कहना है कि खरगोन में वॉलंटियर वर्क करने के लिए आए थे। हालांकि फंडिंग एंगल पर भी पुलिस पकड़े गए लोगों से पूछताछ कर रही है।
खरगोन में किसने की खुराफात? विदेशों से जुड़े हैं साजिश के तार। कौन है खरगोन हिंसा का असली गुनाहगार? जी हां, खरगोन हिंसा में रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं। गुरुवार को इस मामले में पीएफआई यानी पीपुल्स फ्रंट ऑफ इंडिया का नाम आया, लेकिन साजिश की जड़ें इससे कहीं ज्यादा गहरी लग रही हैं।
यही मैं कह रहा हूँ कि अगर कोई भी ऐसा बाहरी संगठन या ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप अगर इसको फंडिंग कर रहा है तो उस संबंध में भी जांच कराई जा रही है। विभिन्न पहलू जैसे फाइनेंसिंग हो गया, जो कोई बाहर से यदि किसी का आउटर लोगों का इन्वॉल्वमेंट हुआ तो उन सब की जांच कराई जा रही है और अगर इन्वॉल्वमेंट आता है तो कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
दरअसल खरगोन की घटना का इंटरनेशनल कनेक्शन जोड़े जाने के पीछे कई वजहें भी हैं। सबसे पहली वजह ट्विटर में ट्रेंड करने वाले हैशटैग हैं। इन हैशटैग को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि बाहर बैठे लोग कैसे रामनवमी की घटना के बाद से दो समुदायों के बीच नफरत के बीज बोने पर आमादा हैं। माना जा रहा है कि इंटरनेशनल साजिश के ये तार पाकिस्तान समेत कई जगहों से जुड़े हैं, जहां बैठे लोग ट्विटर हैंडल से नफरत भरे ट्वीट कर रहे हैं। बहरहाल अब जानते हैं कि बाहर की ताकतें कैसे हमारे यहाँ का माहौल बिगाड़ रही हैं। तो दरअसल इस हिंसा में फंडिंग की बात सामने आ रही है। सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया गया है, स्पेशल हैशटैग का इस्तेमाल हुआ है, विदेशों से हैशटैग बनाकर भेजा गया है, हैशटैग से लोगों को भड़काया गया है, हेट मैसेज बनाकर भेजे गए हैं। तो इस पड़ताल से साफ है कि कोई तो है जो खरगोन में सांप्रदायिक सौहार्द को बिगाड़ना चाहता है। लेकिन बड़ा सवाल यही है कि साजिश के तार पाकिस्तान से जुड़े हो या अफगानिस्तान से, पीएफआई से जुड़े हो या आईएसआई से, इसमें खरगोन की जनता का क्या कसूर है, वो क्यों इसका परिणाम भुगत रही है। लिहाजा अब प्रशासन के लिए ये बड़ी चुनौती है कि वो जल्द से जल्द स्थिति को सामान्य बनाने के लिए हर मुमकिन कदम उठाए। साथ ही न्यूज स्टेट भी लोगों से यही अपील करता है कि सोशल मीडिया में वायरल होने वाले किसी भी वीडियो या मैसेज के फेर में पड़कर कोई गलत कदम ना उठाए और खरगोन को पहले जैसा बनाने में प्रशासन का भी सहयोग करें। Team news state.